नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 असिस्टेंट ऑपरेटर या फिर head operator की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो गाइस आज आपकी क्लास नंबर छियासठ है। इसके पहले हमने पैंसठ तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के हर एक क्लास को क्रमानुसार देख सकते हैं। मेरे प्यारे भाई, कल आपकी क्लास नहीं हुई थी किसी कारण से गाइस, वो कारण आप समझ सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि जितनी भी क्लासेस हो रही हैं सारी क्लासेस की पीडीएफ गाइस आपको मिल जाएगी। दो दिन से तीन दिन से आपको गाइस पीडीएफ भी नहीं मिल रही है, और ऐसा इसलिए क्योंकि गाइस इसमें टाइम नहीं मिलता और पीडीएफ भी आपको देना पड़ता है, तो उसका जो आंसर होता है उसे टिक करके देना पड़ता है। सो इसीलिए गाइस मैं आपको इसकी पीडीएफ अभी दो दिन से नहीं दे पा रहा हूँ, लेकिन मैं एक दिन सारी क्लासेस की पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। आप पीडीएफ को लेकर के चिंता बिल्कुल भी ना कीजिएगा। तो अब आइए गाइस बिना किसी देरी के आज की इस महत्वपूर्ण क्लास की शुरुआत करते हैं। मेरी हैसियत से ज़्यादा मेरी थाली में तूने परोसा है, तू लाख मुश्किलें भी दे दे मालिक, मुझे तो इस पे भरोसा है। समझ के होंगे मेरे प्यारे भाई, कहने का मतलब मेरी हैसियत से ज़्यादा मेरे थाली में तूने परोसा है, तू लाख मुश्किलें भी दे दे मालिक, मुझे तो इस पे भरोसा है। बस आप अपनी मेहनत पर विश्वास रखिएगा और अपने ऊपर वाले के ऊपर विश्वास रखिएगा, इस भगवान के ऊपर विश्वास रखिए। मैं दावे के साथ कहता हूँ, अगर आप पूरी जान पूरी शिद्दत के साथ लगे रहेंगे तो निश्चित रूप से आप सबको वर्दी जरूर मिलेगी, आप सबका सपना जरूर पूरा होगा, एक सीट आपके नाम जरूर होगी। बस आप पूरी जान पूरी शिद्दत के साथ लगे रहिएगा। ऐसा इसलिए गाइस आपको मैं बता रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा है कि जब आपका गाइस ये फॉर्म आया था उस समय मैंने देखा कि बच्चों की संख्या अधिक थी पढ़ने वालों की, लेकिन धीरे धीरे कम होती जा रही है। ऐसा इसलिए, इसका कारण क्या है? ऐसा इसलिए गाइस क्योंकि मैंने देखा है कि आप अगर आप अपनी मंजिल बनाते हो तो आपको उस पर चलने के लिए, आपको उस पर टिके रहने के लिए गाइस मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। और कुछ ऐसे होते हैं कि वो गाइस दो चार दिन बिल्कुल जल्दी जल्दी तैयारी करने की सोचते हैं, फिर धीरे धीरे बिल्कुल डाउन होते चले जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, क्योंकि आप सबको पता है कि जो बीज होता है गाइस उसको अंकुरण लेने में समय लगता है और अंकुरण लेने के बाद फसल बनने में समय लगता है। तो इसीलिए मेरे प्यारे भाई आपको पूरी जान के साथ लगे रहना है और अंत तक लगे रहना है, जब तक आपका एग्जाम हो नहीं जाता है, जब तक आप सबका सिलेक्शन हो नहीं जाता है। आप हमारी इस बात को गाइस ध्यान दीजिएगा। अब आइए मेरे प्यारे भाई बढ़ते हैं आज की इस महत्वपूर्ण क्लास की तरफ। My dear friends, first question आपके सामने है, मोहनजोदड़ो स्थल की खोज किस भूवैज्ञानिक के द्वारा की गई थी? फटाफट आंसर देंगे सभी प्यारे भाई बहन, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मोहनजोदड़ो स्थल की खोज किस भूवैज्ञानिक के द्वारा की गई थी? लगभग आप सभी जानते होंगे, फटाफट आंसर दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल मेरे प्यारे भाई, बिल्कुल आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। सही आंसर हो जाएगा राखल दास बनर्जी। मेरे प्यारे भाई मोहनजोदड़ो की खोज जो है किनके द्वारा की गई? राखल दास बनर्जी। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि साबरमती में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर आप सभी बताएंगे, लगभग आप सभी जानते भी होंगे, तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, फटाफट आंसर दीजिए, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
अब देखो, साबरमती में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना किसने की? साबरमती आश्रम में। गाइस आपने गाना भी सुना होगा, है ना? तो बिल्कुल मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? वो हो जाएगा महात्मा गांधी जी ने। किसने की? महात्मा गांधी जी ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र ऑप्शन बी बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला मेरे प्यारे भाई कि गणगौर जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य है? इसका आंसर आपको बताना है, गणगौर जो है किस राज्य का लोक नृत्य है? फटाफट आंसर दीजिए, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, गलती नहीं करने का मेरे प्यारे भाई। अब समझने की कोशिश करो, कहा क्या गया आपसे कि गणगौर ये नृत्य जो है गाइस ये किस राज्य का है? अगर आपसे ये पूछा जाता है तो याद रखना मेरे प्यारे भाई, सही आंसर हो जाएगा ये है राजस्थान का। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन सी। अगला है कि नागार्जुन सागर बांध परियोजना निम्न में से किस नदी पर स्थित है? अब मेरे प्यारे भाई अगर आपसे ये पूछा जाता है कि ये किस नदी पर है तो याद रखना मित्र, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नागार्जुन सागर परियोजना जो है मेरे प्यारे भाई ये किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है। और ये कहाँ पर है अगर आपसे ये पूछा जाता है भाई तो आप याद रखना ये कहाँ पर है, तो ये है आंध्र प्रदेश में। कहाँ पर भाई? आंध्र प्रदेश में ये परियोजना है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका? ऑप्शन सी, कृष्णा नदी पर ये बना हुआ है। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हर्षवर्धन द्वारा रचित नाटक है। इसका आंसर आप सभी बताएंगे, हर्षवर्धन द्वारा रचित नाटक इसमें से कौन सा हो जाएगा? अब मेरे प्यारे भाई याद रखना इसमें हर्षवर्धन जो गाइस हैं इसमें इन, आ, मतलब आ, इस रचना में से किनके नाटककार हैं? सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे रत्नावली, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे भाई कादम्बरी बाणभट्ट की है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर रत्नावली जो है मेरे प्यारे भाई रत्नावली, इसके अलावा हर्षवर्धन ने प्रियदर्शिका हो गया या फिर आप कहो नागानंद, ये सारी नाटक की रचना जो है गाइस ये हर्षवर्धन ने ही की है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन है रत्नावली। अगला है कि शाहनामा के लेखक कौन है? लगभग आप सभी जानते होंगे, इसका आंसर बताइए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? शाहनामा के लेखक कौन थे? मेरे प्यारे भाई क्वेश्चन नंबर छः का जो भी प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि शाहनामा जो है ये फिरदौसी के द्वारा लिखा गया, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर सेवन कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितना होता है? अब मेरे प्यारे भाई आप यहाँ पर समझने की कोशिश करना देखो कहा क्या गया कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, मतलब ये हुआ मेरे प्यारे भाई यहाँ पर कि जो नियंत्रक होते हैं या फिर महालेखक परीक्षक होते हैं, इनका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है। अगर आपसे ये पूछा जाता है तो याद रखना मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का छः वर्ष की अथवा पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो। कहने का मतलब क्या है, अब देखो मेरे प्यारे भाई यहाँ पर कहा क्या गया क्वेश्चन नंबर छः में, आप समझने की कोशिश करना। छः वर्ष की अथवा पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो। अब मेरे प्यारे भाई अगर आपसे ये पूछा जाता है कि ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत होता है, तो याद रखना मेरे प्यारे भाई, राष्ट्रपति के द्वारा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है और ये होता है गाइस अनुच्छेद 148 के अंतर्गत, ठीक है। अगला है कि परमाणु बम की खोज किसने की। अब मेरे प्यारे भाई समझने की कोशिश करना, परमाणु बम यानी कि एटम बम की खोज किसने की, इसका आंसर आपको बताना है। अगर आपसे ये पूछा जाता है कि एटम बम या फिर परमाणु बम जो है ये गाइस किस सिद्धांत पर आधारित है, तो मेरे प्यारे मित्र, मेरे प्यारे भाई याद रखना ये किस सिद्धांत पर आधारित है, नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर। अगर आपसे ये पूछा जाता है इसकी खोज किसने की, तो मेरे प्यारे भाई याद रखना क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर हो जाएगा ऑटो हॉर्न ने। किसने की? ऑटो हॉर्न ने की। किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। अगला है कि ग्रहों की चाल से संबंधित नियमों का प्रतिपादन किसने किया? सभी जानते होंगे, बताने की जरूरत नहीं है। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन। मेरे प्यारे भाई अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती है, अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं, आपके लिए मैं गाइस अपना महत्वपूर्ण समय आपके लिए मैं लेकर आता हूं, तो आप सब प्यारे भाई बहन का भी दायित्व बनता है, आप सब प्यारे मित्र का भी फर्ज बनता है कि कम से कम आप क्लास को तो लाइक कर ही दिया करें। इसके अलावा अगर आप चैनल पर पहली बार आए मेरे प्यारे भाई, तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब मेरे प्यारे भाई सब्सक्राइब करने से आपको ही बेनिफिट मिलने वाला है। गाइस जैसे ही कोई भी क्लासेस स्टार्ट होंगी, सारी क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आएगी, यूपी पुलिस कांस्टेबल से संबंधित कुछ भी अपडेट आती है उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बेल नोटिफिकेशन आएगा, उसे प्रेस करके सेलेक्ट ऑल कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा इस क्लास की पीडीएफ भी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाया करेगी। तो अब मैं आपको ये भी बता दूंगा इसकी अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पर Arvind Jaiswal triple zero guys आप करके वहाँ पर सर्च कर लीजिएगा, आपको हमारा वहाँ पर इंस्टाग्राम अकाउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। अरविंद जायसवाल ट्रिपल जीरो आप इतना गाइस सर्च कर लीजिएगा, वहाँ पर मिल जाएगा। ओके मेरे प्यारे भाई, वहाँ पर आप भी मुझे डीएम कर सकते हैं। तो ग्रहों की चाल से संबंधित नियमों का प्रतिपादन किसने किया, अगर आपसे ये पूछा जाता है मेरे प्यारे भाई, सभी जानते होंगे, लगभग सभी का आ भी रहा है, सही आंसर हो जाएगा केपलर ने। कौन? सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? केपलर ने।
अगला है मेरे प्यारे भाई, निम्नलिखित में से कौन से तत्व भारत के कुछ भागों में पानी के जल में प्रदूषक के रूप में पाए जाते हैं? अब समझने की कोशिश करना मेरे प्यारे भाई, कहा क्या गया है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। देखो, कौन से तत्व भारत के कुछ भागों में पानी के जल में प्रदूषक के रूप में, कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई जल में प्रदूषक के रूप में इसमें कौन से तत्व हैं? इसमें आर्सेनिक भी हो जाएगा, फ्लोराइड भी हो जाएगा, यूरेनियम भी हो जाएगा। ये सारे गाइस प्रदूषक के रूप में ही कार्य करते हैं, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ये सभी। जो भी प्यारे भाई बहन, जो भी प्यारे मित्र ऑप्शन डी बता रहे हैं, ये सभी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला समझने की कोशिश करना, क्वेश्चन नंबर इलेवन थोड़ा सा आपको टफ लगेगा, बट गाइस आप थोड़ा समझिए। अपराध रजिस्टर से किसी अपराध को निकाल देने के लिए निम्न में से किसकी मंजूरी आवश्यक है? अब मेरे प्यारे भाई आप समझने की कोशिश करना, यहाँ पर कहा क्या गया है आपसे, अपराध रजिस्टर से किसी अपराध को निकाल देने के लिए, यानी कि गाइस अगर आप किसी भी कोई अपराध कर देते हैं और अगर आपका नेम अपराध रजिस्टर में लिख दिया जाता है तो उस रजिस्टर से नेम निकालने के लिए किसकी मंजूरी आवश्यक है? समझते होंगे गाइस, पावर सबसे ज़्यादा होती है वो होती है डीएम की, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की। बिल्कुल मेरे प्यारे भाई, डीएम की गाइस इसमें मंजूरी आवश्यक होगी। आप समझते होंगे गाइस डीएम की पावर क्या होती है, बस आप समझ के होंगे। सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी। अब अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे भाई, निम्न में से कौन संसद के किसी भी सदन की कार्यवाही में गैर सदस्य के रूप में भाग ले सकता है? देखो क्वेश्चन आपको टफ लगे, इजी लगे, मॉडरेट लेवल लगे, मुझे इससे फर्क नहीं है गाइस। मैं सारे क्वेश्चंस आपका वही करवा रहा हूँ जो आपके यूपी पुलिस कांस्टेबल के प्रैक्टिस सेट में है। मैं पूरा क्वेश्चन आपको वही करवा रहा हूँ, ना तो मैं आपके लिए इजी क्वेश्चन लेकर आता हूँ, ना ही मैं आपके लिए टफ क्वेश्चन लेकर आता हूँ, ठीक है गाइस। मैं जिस प्रकार सेट में आपके क्वेश्चन दिए हैं उसी प्रकार मैं लेकर आता हूँ, ठीक है। कौन संसद के किसी भी सदन की कार्यवाही में गैर सदस्य के रूप में भाग ले सकता है? आपसे ये पूछा गया। अब मेरे प्यारे भाई याद रखना, सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आपका यहाँ पर ऑप्शन बी महान्यायवादी। और मेरे प्यारे भाई आप ये भी याद रखना कि महान्यायवादी जो होते हैं गाइस, ये भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, ठीक है। अगर आपसे ये पूछा जाता है कि भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है, तो वो महान्यायवादी ही होता है, ठीक है मेरे प्यारे भाई। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। और अगर आपसे ये पूछा जाता है कि महान्यायवादी का वर्णन जो है ये गाइस कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में है, तो मेरे प्यारे भाई याद रखना 76 आर्टिकल में है, ठीक है। इसकी नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति इसकी नियुक्ति करता है। अगला मेरे प्यारे भाई आर डी एक्स। अब मेरे प्यारे भाई समझने की कोशिश करना, आर डी एक्स का विस्तृत रूप क्या है? आर डी एक्स समझ गए होंगे, कहने का मतलब क्या है बताइए।
मित्र याद रखना इसमें क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आर डी एक्स का पूर्ण रूप, विस्तारित रूप, फुल फॉर्म, कुछ भी आपको हो, सब गाइस एक ही है। सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थर्टीन का रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सप्लोसिव। सही आंसर क्या हो जाएगा? Research and development explosive. R D X का फुल फॉर्म यही होता है, ठीक है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, स्वामी हरिदास जयंती उत्तर प्रदेश के किस नगर में मनाई जाती है? इसका आंसर आप सभी बताएंगे। स्वामी हरिदास जयंती उत्तर प्रदेश के किस नगर में मनाई जाती है? सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई यहाँ पर वो हो जाएगा वृंदावन में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी, वृंदावन में मनाई जाती है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास होता है? मेरे प्यारे भाई मैं आपका अलग से साइंस क्लास भी ले लेता हूँ कभी-कभी, जब मुझे टाइम मिलता है मैं साइंस की क्लास भी आपके लिए लेता हूँ। आप देखते होंगे हंड्रेड क्वेश्चन आपके लिए साइंस का लिए आया जाता है और जीके की आपकी एक ही क्लास होती है, तो इसीलिए गाइस मैं आपका इसमें जीके ही लेने वाला हूँ, साइंस की मैं अलग से किसी दिन ले लूँगा, ठीक है। वैसे तो गाइस आपके आठ बजे क्लास होती है लगभग लगभग साइंस की भी। अब मेरे प्यारे भाई इसका आंसर दीजिए। देखो मैं डेली साइंस की क्लास नहीं ले पाता हूँ टाइम ना होने की वजह से। गाइस मैं आपके जीके के लिए ही टाइम बहुत निकालता हूँ, तब आपका गाइस ये क्लास मिल पाता है, ठीक है। रीजनिंग मैथ तो आपको मिल ही रही होगी, हिंदी तो आपको शाम सात बजे मिल ही रही होगी गाइस मैम के द्वारा, ठीक है। तो उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? अगर आपसे ये कहा जाता है, समझना कोशिश करना, जो इसका सही आंसर हो जाएगा गाइस न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का जो अधिकार होता है ना, ये किसके अंतर्गत होता है? ये होता है मेरे प्यारे भाई भारत की संसद के अंतर्गत। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option C. अब मेरे प्यारे भाई अगर आपसे ये पूछा जाता है कि आ, मतलब कि गाइस सर्वोच्च न्यायालय में कुल कितने न्यायाधीश हो सकते हैं, तो मेरे प्यारे भाई तीस अन्य न्यायाधीश हैं, ठीक है, और एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं। और मेरे प्यारे भाई इसका अधिकार किसके पास होता है इसे बढ़ाने के लिए? तो गाइस वो किसके पास होता है? भारत की संसद के पास, ठीक है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अगला है, निम्न में से किसे कंप्यूटर का पिता यानी कि फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है? मेरे प्यारे भाई समझने की कोशिश करना, सही आंसर क्या होगा? लगभग सभी जानते होंगे, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। निम्न में से किसे कंप्यूटर का पिता या फिर फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है? तो लगभग सभी प्यारे भाई बहन बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर चार्ल्स बैबेज को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन सी, चार्ल्स बैबेज को कंप्यूटर का पिता कहा जाता है। अगला है, अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे भाई कि गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के को क्या कहते हैं? मेरे प्यारे भाई समझने की कोशिश करना, सही आंसर क्या हो जाएगा? गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के को क्या कहते थे? फटाफट आंसर दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
अब मेरे प्यारे भाई समझने की कोशिश करो, अगर आपसे ये कहा जाता है कि चांदी के सिक्के को क्या कहते थे तो मेरे प्यारे भाई उसे रूपक कहते थे। अगर आपसे ये कहा जाता है कि सोने के सिक्के को क्या कहते थे तो उसे दीनार कहते थे, ठीक है। गुप्त शासकों द्वारा अगर चांदी के सिक्के की बात की जाती है तो रूपक, और अगर सोने के सिक्के की बात की जाती है तो दीनार। और ये भी आप याद रखना मेरे प्यारे भाई कि अगर कहा जाए कि सबसे ज़्यादा मतलब चांदी के सिक्के किसने जारी किए तो मेरे प्यारे भाई चंद्रगुप्त द्वितीय ने, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 18, ऊंचाई नापने के लिए निम्न में से किस यंत्र का उपयोग होता है? इसका आंसर आप सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ऊंचाई नापने के लिए निम्न में से किस यंत्र का उपयोग होता है? जो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का आपका वो हो जाएगा अल्टीमीटर का उपयोग करते हैं मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारत का सबसे अधिक चाय उत्पादक राज्य इनमें से कौन सा है? फटाफट आंसर दीजिए गाइस, अब बहुत ज़्यादा टाइम हो रहा है, फटाफट आंसर दीजिए, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे अधिक चाय उत्पादक राज्य इनमें से कौन सा है? तो देखो मेरे प्यारे भाई इसका सही आंसर हो जाएगा असम, या फिर असम कहो, यहाँ पर असम आपका मुख्य होगा, ठीक है, असम यहाँ पर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई असम में सबसे अधिक चाय उत्पादन होता है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन नंबर 20, निम्न में से किसे सूचना राजपथ कहते हैं? मेरे प्यारे भाई इसका आंसर आप बताइए, इनमें से किसे सूचना राजपथ कहते हैं? समझते होंगे गाइस आजकल सबसे ज़्यादा अगर आप कहो तो सबसे ज़्यादा हम किसका उपयोग करते हैं? इंटरनेट का उपयोग करते हैं ना। और अगर आप कहीं भी किसी का भी गाइस मतलब बात करना चाहते हो, कुछ भी बात करना कर, करने की कोशिश करते हो तो इंटरनेट का ही माध्यम लिया जाता है, ठीक है। और इंटरनेट के अंदर ही तो गाइस ये ईमेल, सेलुलर फ़ोन ये सब आते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन भी इंटरनेट को। इंटरनेट को मेरे प्यारे मित्र, इंटरनेट को यहाँ पर क्या कहते हैं हम? सूचना राजपथ। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी। तंजानिया की राजधानी, मेरे प्यारे भाई कोशिश करना है यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए, तंजानिया की राजधानी यानी कि what is the capital of Tanzania, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। मेरे प्यारे भाई इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा डोडोमा, ठीक है। तंजानिया की राजधानी क्या है? डोडोमा। समझने की कोशिश करना, यहाँ पर याद हो जाएगा आपको डोडोमा, तंजानिया डोडोमा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ स्थित है? मेरे प्यारे भाई जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ स्थित है? मेरे प्यारे भाई इस जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह को नहावा सेवा बंदरगाह भी कहते हैं, आप याद रखना। अब आपको गाइस थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा, नहावा सेवा बंदरगाह कहा जाए या फिर जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहा जाए, ये कहाँ पर है? मुंबई में है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला टोडरमल निम्न में से किस कार्य से संबंधित थे? मेरे प्यारे भाई इसका आंसर आप बताइए। मेरे प्यारे मित्र, अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती है, लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं, अगर आपको इस बार विश्वास है कि आपको सीट मिल जाएगी, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल की गहराइयों से लाइक कर दो। कहने की जरूरत ना पड़े, समझदार होते नहीं कि आप क्लास को तो लाइक कर ही सकते हो। तो जो टोडरमल थे ये किस कार्य से संबंधित है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। मेरे प्यारे भाई इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेईस का आपका वो हो जाएगा भूमि सुधार के कार्य से संबंधित है टोडरमल, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, या अकबर के शासनकाल में दीवान रहे, दीवान, ठीक है, दीवान, दीवान आप समझते होंगे दीवान किसे कहते हैं, है ना, बिल्कुल मेरे प्यारे भाई सही आंसर क्या हो जाएगा, जो भू राजस्व की व्यवस्था होती है गाइस, जब्ती व्यवस्था होती है, ये सारे के सारे गाइस इन्हीं को ही कहा जाता है, ठीक है। और जो गाइस जब्ती प्रणाली का प्रवर्तक है ये टोडरमल को ही माना जाता है। अगला है कि सांची के स्तूप का निर्माण निम्न में से किस शासक ने करवाया? मेरे प्यारे भाई आप सब जानते होंगे कि सांची का स्तूप जो है कहाँ है, मध्य प्रदेश में है। और आप ये भी जानते हैं मेरे प्यारे भाई कि जो सांची का स्तूप है ये किन के द्वारा बनवाया गया था, अशोक के द्वारा बनवाया गया था। किन के द्वारा, अशोक के द्वारा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। जो भी प्यारे मित्र प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट होगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है जनगण मन राष्ट्रीय गान की रचना रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी, जो जनवरी 1912 में सबसे पहले किस लेख में प्रकाशित हुआ। अब मेरे प्यारे भाई समझने की कोशिश करो, कहा क्या गया आपसे कि जनगण मन राष्ट्रगान की रचना रविंद्रनाथ टैगोर जी ने की और इन्होंने अपने देश के अलावा बांग्लादेश के भी राष्ट्रगान की रचना की है, ठीक है। और इस राष्ट्रगान की या फिर राष्ट्रीय गान को जनवरी 1912 में सबसे पहले किस लेख में प्रकाशित किया गया? अब मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप देखो, जो यहाँ पर तत्वबोधिनी लिखा गया है ना, ये आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, समझने की कोशिश करो, भले आपको टफ लगे लेकिन इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। अभी आंसर टिक करें तत्वबोधिनी। और इस तत्वबोधिनी गाइस जो यहाँ पर ये तत्वबोधिनी पत्रिका है, इसके संपादक कौन थे, अगर आपसे ये पूछा जाता है तो याद रखना महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। तत्वबोधिनी पत्रिका के संपादक देवेंद्रनाथ टैगोर थे। इसी पत्रिका में सबसे पहले राष्ट्रीय गान प्रकाशित हुआ था जनवरी 1912 में, जो कि लिखा गया रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला, अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन लागू आपात स्थिति के दौरान निम्नलिखित में से कौन से संवैधानिक उपबंध निलंबित रहते हैं? अब मेरे प्यारे भाई देखो सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन लागू आपात स्थिति, यानी कि जो गाइस आपात मतलब आपात की घोषणा की जाती है ना आपातकाल की, तो मेरे प्यारे भाई इसमें आपातकाल जो होता है ये तीन प्रकार का होता है। अगर आपसे ये पूछा जाता है तो याद रखना, राष्ट्रीय आपात होता है ये अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत होता है। ये कौन सा आपात होता है? ये होता है राष्ट्रीय आपात, ठीक है। और दूसरा आपात होता है वो होता है गाइस राष्ट्रपति शासन, ठीक है। वो किसके अंतर्गत होता है? तो वो होता है तीन सौ छप्पन के अंतर्गत। और तीसरा होता है गाइज आपका वित्तीय आपात, ये होता है तीन सौ साठ के अंतर्गत। ये तीनों आर्टिकल के अंतर्गत मैंने बता दिया, ठीक है। और जब कभी संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल की घोषणा की जाती है तो गाइज इसमें जो आपका फंडामेंटल राइट्स होता है या फिर मौलिक अधिकार होता है ये स्वयं निलंबित हो जाते हैं। कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। अगला, निम्न में से किसे जुड़वा खनिज कहा जाता है? मेरे प्यारे भाई कहा आपसे क्या गया कि जुड़वा खनिज इसमें से किसे कहा जाएगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का आपका जुड़वा खनिज जो है मेरे प्यारे भाई सीसा और जस्ता को कहा जाता है। करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? मेरे प्यारे भाई पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत को क्या कहा जाता है आपसे ये पूछा गया है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा इसे हम कहते हैं पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत को कहते हैं क्रस्ट, या फिर गाइस आप इसे क्या कहो इस। अब देखो अगर आपसे ये पूछा जाता है क्रस्ट, और मेरे प्यारे भाई क्रस्ट जो है ये इसकी जो गाइस मोटाई है ये कितनी है, तो तैंतीस किलोमीटर तक की इसकी मोटाई है, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। नवरत्न जो थे ये किसके शासनकाल से संबंधित थे? अब मेरे प्यारे भाई नवरत्न आपसे ये पूछा गया है, जो नवरत्न थे ये चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे, ठीक है, और वही गाइस से नवरत्न है। अब इन नवरत्न में कौन कौन थे, अब ये एक बात देख लो, ठीक है। कालिदास हो गए, अमर सिंह हो गए, शंकु, और गाइस एक है क्या नाम है धन्वंतरी, और छपड़क, बेताल भट्ट, और वरुचि, और घटकर्पर, बारह मिहिर। हालांकि ये पूछे नहीं जाएंगे, ठीक है, इनका कुछ मतलब मतलब नहीं है, लेकिन आप ये समझना कि नवरत्न किसके शासनकाल से संबंधित थे, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा क्या, बिल्कुल मेरे प्यारे भाई जो भी यहाँ पर बता रहे हैं कि चंद्रगुप्त द्वितीय बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि कितनी होती है? मेरे प्यारे भाई अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि कितनी होती है अगर आपसे ये पूछा जाता है ना, तो याद रखना इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सत्तर मिनट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीस का सत्तर मिनट। कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई एक घंटे दस मिनट का समय आपको दिया जाता है। अगला, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? मेरे प्यारे भाई विटामिन डी आपसे ये कहा गया अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का जो आपका सही आंसर हो जाएगा ना, यहाँ पर विटामिन डी आपसे कहा गया। मेरे प्यारे भाई याद रखना यहाँ पर रिकेट्स रतौंधी ए से होता है, ठीक है। रिकेट्स जो है मेरे प्यारे भाई ये विटामिन डी की कमी से होता है। विटामिन डी सबसे प्रचुर मात्रा में सूर्य की रोशनी में मिलता है, ठीक है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने आगरा शहर को बसाया था? इसका आंसर आप बताएंगे। अब मेरे प्यारे भाई कहा आपसे क्या गया कि दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने आगरा शहर को बसाया, मतलब आगरा शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई? मेरे प्यारे मित्र याद रखना इसका सही आंसर हो जाएगा सिकंदर लोदी। किनके द्वारा? सिकंदर लोदी। और अगर आपसे ये कहा जाता है सिकंदर लोदी गाइस इन्होंने कब की इसकी स्थापना, तो मेरे प्यारे भाई इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1504 में इन्होंने इसकी नींव रखी थी आगरा शहर की, ठीक है। और इसमें सिकंदर लोदी जो है ना, ये गाइस सिकंदर लोदी है ना, इनका जो मुख्य नाम था या फिर कहा जाए इनका जो वास्तविक नाम था ये क्या था? निजाम खां, ठीक है। ये सब पता नहीं क्या क्या ऐसा ऐसा नाम रख लेते थे, तो निजाम खां आपका यहाँ पर सही होगा मेरे प्यारे भाई, इनका वास्तविक नाम था, ठीक है। अगला है, दिए गए किन राज्यों में लोकसभा सदस्यों की संख्या एक समान है? मेरे प्यारे भाई दिए गए किन राज्यों में लोकसभा सदस्यों की संख्या एक समान है, मतलब आपको दो दो राज्य ऑप्शन में दिए गए हैं, इसमें कौन से ऐसे राज्य हैं जिनमें लोकसभा सदस्य की संख्या बराबर बराबर है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई झारखंड और असम, इनमें लोकसभा सदस्यों की संख्या क्या है? समान या बराबर है। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर आप सभी प्यारे भाई बहन बताएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? मेरे प्यारे भाई क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का सही आंसर हो जाएगा आपका इकतीस अक्टूबर को। इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला है मेरे प्यारे भाई, इसका आंसर आपको बताना है, नई मुद्रा करेंसी रुपए दो हजार के नोट की पृष्ठ भाग पर कौन सा चित्र अंकित है? मेरे प्यारे भाई जो नई नोट है ना दो हजार की, बिल्कुल कड़ी कड़ी, वही गाइस उस नोट के पृष्ठ भाग पर कौन सा चित्र अंकित है बताओ? बिल्कुल कौन सा चित्र अंकित है? वो हो जाएगा मंगलयान, ठीक है, मंगलयान। अब इसे याद कैसे रखोगे? अब मेरे प्यारे भाई इसे याद कैसे रखोगे? अगर आप ये याद रखने की कोशिश करो तो देखो जो 2000 की नोट पा जाएगा ना उसका गाइस बिल्कुल मंगल हो जाएगा, मतलब उसका जो भी कार्य है वो मंगल हो जाएगा। कहीं भी अगर 2000 दे देगा ना घूसपात तो गाइस उसका कार्य हो जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई मंगल याद रखना, बस आप मंगल 2000 की नोट पा जाओ तो मंगल कार्य हो जाएगा आपका। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका मंगलयान। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा।
उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक वन किस जिले में है? मेरे प्यारे भाई आपसे पूछा क्या गया कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक वन जो हैं ये किस जिले में पाए जाते हैं? मेरे प्यारे भाई याद रखना यहाँ पर सबसे अधिक अगर आपसे कहा जाता है वन किसमें पाए जाते हैं तो याद रखना मेरे प्यारे भाई इसमें सोनभद्र, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका option B. Thirty seven number question है कि सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की थी? इसका आंसर आप बताएंगे मेरे प्यारे भाई, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मेरे प्यारे भाई याद रखना इसमें सही आंसर हो जाएगा थर्टी सेवन नंबर का कि सुभाष चंद्र बोस ने जो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की है कब की? उन्नीस सौ उनतालीस में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का आपका यहाँ पर जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। अगला है मेरे प्यारे भाई लास्ट क्वेश्चन है कि खाद्य सुरक्षा के लिए कौन सा प्रमाण पत्र दिया जाता है? अब देखो आप गाइस अगर देखोगे तो खाद्य सुरक्षा के लिए आपको कहीं कहीं गाइस लिखा भी मिल जाएगा, तो इसका आंसर आप बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा? मेरे प्यारे भाई खाद्य सुरक्षा के लिए अगर आपसे ये पूछा जाता है कि कौन सा प्रमाण पत्र दिया जाता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा I S O बाईस हजार लिखा होगा, ठीक है। I S O दो दो शून्य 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 ये गाइस खाद्य सुरक्षा के लिए प्रमाण पत्र है। अगर गुणवत्ता प्रबंधन के लिए कहा जाए तो गाइस वो हो जाएगा I S O nine zero zero one, ये गाइस गुणवत्ता प्रबंधन के लिए है। अगर आपसे कहा जाता है पर्यावरण प्रबंधन के लिए तो वो हो जाएगा I S O one four zero zero one, ये हो जाएगा पर्यावरण प्रबंधन के लिए। और ये गाइस जो लिखा गया है ना I S O nine two zero two, ये जो है मेरे प्यारे भाई ये आभूषण की शुद्धता के प्रद-, अ, मतलब गाइस आभूषण की शुद्धता के लिए या फिर आभूषण की शुद्धता के प्रबंधन के लिए दिया जाता है, ठीक है। ये सारे प्रमाण पत्र के बारे में मैंने आपको बता दिया। तो मेरे प्यारे भाई अगर आपको लगता है कि मैंने आपके लिए मेहनत की, अगर आपके लिए ये क्लास कुछ भी हेल्पफुल लग रही है तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल की गहराई से लाइक कर देंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा आपको मेरे प्यारे भाई बता दें कि हिंदी की आपकी क्लास होती है सात बजे और रीजनिंग की क्लास होती है आपकी सुबह दस बजे, मैथ की होती है दोपहर साढ़े बारह बजे, जीके और साइंस की क्लास होती है साढ़े सात बजे। सारी क्लासेस की पीडीएफ आपको हमारे Telegram exam guruji by Arvind sir पर मिल जाएगी, ठीक है। तो मेरी प्यारी भाई आज की क्लास यहीं पर समाप्त करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको बता दूं, अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना गाइस हमारी मेहनत आपको किस प्रकार लगी, अच्छी गंदी भली बुरी जो कुछ भी आपके मन में हमारे प्रति रहा आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो आज की इस महत्वपूर्ण क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं दूसरी नई क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।